रीवा के रायपुर करचुलियान का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में कुछ बदमाश एक युवक को निर्वस्त्र कर जमकर मारपीट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हैवानियत भरे इस कांड के सामने आने के बाद पुलिस वीडियो के आधार पर बदमाशों की पहचान कर रही है। यह मामला प्रेम प्रसंग से जुड़ा बताया जा रहा है। वायरल वीडियो में चार से पांच की संख्या में युवक एक युवक के साथ मारपीट करने के दौरान गाली गलौच भी करते देखे जा रहे हैं। युवक की जमकर पिटाई की जाती है। इस दौरान पीड़ित युवक बार बार माफी भी मांग रहा था। इसके बावजूद भी मार मार कर युवक को निर्वस्त्र होने के लिए मजबूर किया जाता है और उसकी पिटाई की जाती है। बदमाश इस युवक की कोई बात मानने के लिए तैयार नहीं थे। इन्हीं बदमाशों में से एक इस घटनाक्रम का वीडियो भी बनाता रहता है। इसके बाद लड़के को निर्वस्त्र ही मुर्गा बनाया जाता है। यह वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो से यह बात सामने आती है कि प्रेम प्रसंग के चलते इस युवक के साथ ये हैवानियत भरा व्यवहार किया गया है। इस पूरे घटनाक्रम को लेकर रीवा पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन का कहना है कि वीडियो वायरल होते ही संबंधित थाना प्रभारी को कार्रवाई के निर्देश दिए हैं और वीडियो के आधार पर आरोपियों की तलाश की जा रही है।
अभी जिस वीडियो की जानकारी मिली है उसको लेके थाना की टीम पूरी लगी हुई है और वो लोग ये प्रयास करते हुए कि वीडियो अनावश्यक प्रचारित भी ना हो और आरोपीगणों की पहचान हो जाए, इसको लेके अपनी टीम पूरी रवाना है और अतिशीघ्र हम लोग उनको आइडेंटिफाई कर भी लेंगे और आवश्यक वैधानिक कार्रवाई उनसे कर देंगे। परंतु हम ये अपील भी करना चाहते हैं आपके चैनल के माध्यम से भी, कृपया इस प्रकार के कोई भी वीडियो जो किसी व्यक्ति को अनावश्यक बाद में मानसिक संत्रास दें, उसको मानसिक कष्ट दें, उसको हमें नहीं फॉरवर्ड कराना है और नहीं उसको प्रचारित कराना है। घटना जिसके साथ हुई है वो हमारा फरियादी है, हमको उसकी चिंता भी करनी है और उसके प्रकरण को ट्रेस करके आवश्यक कार्रवाई भी आरोपियों पर करनी है।
What starts here changes the world, the world of opportunities, the world of inspirations.
We are L N C T Group, where every beginning changes the world, providing the best results, highest packages, and delivering the best manpower to the biggest companies in the world.
L N C T Group. Choose the best to be the best. For admissions, call seven four four zero seven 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 one one.
Rabindranath Tagore University, the pioneers in skill development, with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University.
आप देख रहे हैं dakhal news.